डियर लर्नर्स, इतिहास के विषय को मैं बताने जा रहा हूँ, जिसमें सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन तक के ब्रिटिश एक्सटेंशन पर डिस्कस करने जा रहा हूँ। I am going to discuss regarding the extension of and colonialism, colonization of British East India Company. अभी मैं दिखाना जा रहा हूँ, देखिए आप पहले यह देख लीजिए, रेफरेंसेस में देख लीजिए, संदर्भ में टेरिटरीज अंडर इंडियन रूलर्स। तो भारत में आप देख सकते हैं कि भारत में बढ़िया बढ़िया ज़्यादा से ज़्यादा भाग इंडियंस के हाथ में थे, लेकिन एकता का अभाव, लैक ऑफ यूनिटी ने ब्रिटिश को यहाँ कवर करने के लिए नई दिशा प्रदान की कि ये भारत के लोग अनेक एकता में विश्वास नहीं रख रहे हैं। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ देखिए उस समय सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन की चर्चा चर्चा के दरमियान मैं बोलना चाहूँगा territories under the British rule. तो ब्रिटिश रूल में देखिए आप, इसके लिए मैं दिखाना जा दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। आप यहाँ देखिए दिल्ली के वगैरह से देख लीजिए, दिल्ली वगैरह से यहाँ ये पार्ट आप देख सकते हैं, बिहार और कलकत्ता यहाँ दिख रहे हैं लैंडमार्क, तो ये पश्चिम बंगाल तक और ये ओडिशा तक। तो यह बे ऑफ बंगाल से जो यह रूट था, यह यहाँ होते हुए, और ये कोस्टल रूट था, जिस पे विशेष रूप से मैं अभी बताना जा रहा हूँ टेरिटरीज अंडर यूरोपियन पावर्स। तो आप एक ही जगह देखेंगे गोवा और यहाँ पर, और देखिए मद्रास और पौंडीचेरी, फ्रांसीसी ने किया था यहाँ कब्जा, और गोवा पोर्ट पर भी। तो इसको दिखाने का मेरा मकसद यह है कि यह जानकारी दी जाए कि आपको क्षेत्र वाइज क्या कवरेज थी इनकी इंडिया के नक्शे पर। इस एक्सपेंशन के बारे में पढ़ने से पहले आप यहाँ देख लीजिए कि यहाँ कहा जा रहा है map of the ninth century of India, उन्नीसवीं शताब्दी का भारत, सोशल स्टडीज़ के अंदर है। तो भारत में अंग्रेजी हुकूमत के आने का पहला टाइमिंग क्या रहा था, यह जानकारी मिलेगी इसमें। सत्रह सौ आपका संतावन चौंसठ और संतावन जो दो विषय है, संतावन और चौंसठ, तो बक्सर और पलासी का युद्ध के बारे में जब आप पढ़ेंगे तो इनके पांव पसारने के टाइमिंग का पता चल जाएगा। और यहाँ देखिए, इसके पढ़ने के बाद हम ये जानकारी ले सकते हैं। देखिए, the battle took place at the place called Buxar on 22 October 1764। Plassey के बाद बक्सर जो है एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित हुआ। Their defeat proved to be decisive, निर्णायक भूमिका में वे आए। Though the British successfully gained control over Bengal, Bengal में सफलतापूर्वक अपना परचम लहराने के बाद imposition of British rule throughout India was not an easy task.
आसान कार्य नहीं था। A number of regional powers जो क्षेत्रीय पावर्स थे उस समय, राजपुताना, मालवा, जो हम यहाँ फ़ोटो में फ़ोटो में देख सकते हैं, निज़ाम ऑफ़ हैदराबाद, मैसूर, कर्नाटका, पेशवा, सोलापुर, कोल्हापुर, सतारा, पुणे, हैदराबाद, भोसले, मराठा, सिंधिया, होलकर, ग्वालियर में जो थे, ऐसे गुजरात, गायकवाड़, इन लोगों ने बहुत ही ताकत के साथ उनको रेसिस्ट किया। तो यह इजी टास्क नहीं था उनके लिए। ला तो इसमें यह जानना है कि इसमें बहुत से वॉर हुए, युद्ध हुए, तब कहीं जा कर के उन्होंने भारत पर कंट्रोल स्थापित किया और 190 वर्षों तक शासन किया और भारत को गुलामी की जंजीर में जकड़े रखा, कैप्चर्ड, जिसमें हमारे देश के महान युवा, युवाओं ने, युवती और महिलाओं ने अपनी जान की कुर्बानियाँ देकर हमें आज़ादी दिलाई। हम उनको नमन करते हैं। यहाँ एक चित्र देख सकते हैं, टीपू सुल्तान, जिसका नाम आते ही आपको मैसूर की याद आएगी, और इनके पिता हैदर अली थे, जिन्होंने आंग्ल मैसूर युद्ध के द्वारा रेसिस्ट किया था, जिसमें चार युद्ध हुए थे। Took four wars took place. चौथा युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ अंत, जिसमें टीपू सुल्तान के अच्छे महान प्रदर्शन के बाद उनकी हार हुई और वह वीरगति को प्राप्त हुए। With a glorious chapter, glorious chapter of struggle between Mysore and English came to an end. Large ports like Canara Karnataka में है, कोयम्बटूर कर्नाटक में है, Srirangapatnam were secured by the British. तो आंग्ल मैसूर युद्ध में हैदर अली टीपू सुल्तान का नाम आएगा ही। उसके बाद हम अगले वीडियो में बताएँगे आपको आंग्ल मराठा वॉर्स। अगले वीडियो में बहुत कुछ बताने का प्रयास करेंगे, जिसके माध्यम से यह बताने का प्रयास कर रहा हूँ मैं कि इनका एक्सपेंशन जो था ब्रिटिशर्स का भारत में कहाँ से शुरू हुआ, कैसे हुआ और कितने वर्षों तक चला, यह जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी, जिसमें मैं शीर्षक जो पिछले वीडियो में जो दिखाने जा रहा हूँ स्क्रॉल अप कर रहा हूँ। ये स्क्रॉल अप करने के बाद आप चैप्टर को देखेंगे तो यहाँ देखिए ये चीज़ को आप पढ़ सकते हैं। टाइमिंग देख लीजिए, भारत में ब्रिटिश के शासन का इम्पोजिशन का टाइमिंग यह था सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन के प्रथम विद्रोह तक। अगले वीडियो में और कुछ, बहुत कुछ। Thank you, तब तक के लिए धन्यवाद।